तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार जोरदार तरीके से मेरे सभी टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ एस्पिरेंट का। बिल्कुल टेंथ के एग्जाम हो रहे हैं, इलेवेंथ के एग्जाम बहुत सारे बच्चे डन कर चुके हैं और ट्वेल्थ के एग्जाम भी लगातार चल रहे हैं। इन एग्जाम्स के बीच सबसे बड़ी जो प्रश्न जहन में है वो यही है, क्या सर हम NDA और JEE की प्रिपरेशन एक साथ कर सकते हैं और क्या ये दोनों की प्रिपरेशन सर हमें एक साथ करनी चाहिए? बहुत सारे प्रश्न होते हैं, जैसे कि टेंथ आप जब क्लियर करते हो उसके बाद आप डिसाइड करते हो कि आपको साइंस स्ट्रीम जाना है। साइंस स्ट्रीम चुनते ही कई सारी चीज़ें जहन में आपके हैं, जहां आपके जहन में है कि सर मुझे NDA क्रैक करना अपीयरिंग अटेम्प्ट में ही, साथ ही आपके साथ दिमाग में होता है कि सर मेरे को JEE भी डन करना है। आज मैं कहना चाहूँगा जितने भी टेंथ के बच्चे हैं जो स्पेशली MKC में NDA फाउंडेशन के टू ईयर प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं, जो उनकी रणनीति होती है वो यही होती है कि उन्हें एक बेहतर बोर्ड प्रिपरेशन के साथ साथ कहीं ना कहीं NDA और JEE जैसे एग्जाम पे भी अपनी प्रिपरेशन करनी होती है। आज मैं कंप्लीट सब्जेक्ट एनालिसिस आपके सामने लाऊंगा, क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड जो आप मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल वैल्यूएबल है आपके बोर्ड के भी दृष्टिकोण से, आपके NDA के भी दृष्टिकोण से और आपके JEE के भी दृष्टिकोण से। और मुझे लगता है कि आज के टाइम में आप टेंथ के बाद टू ईयर प्लान में हो या इलेवंथ के बाद at least one year foundation programme में हो या ट्वेल्थ के बाद आप टारगेट कोर्सेज का हिस्सा हो, आपको JEE जैसे एग्जाम में अपीयर होना मैंडेटरी हो चुका है। बिकॉज जहां आप NDA के माध्यम से दो अपॉर्चुनिटी लेते हैं, उतना ही JEE मेन में भी अपीयर होकर के आप टीएस एंट्री के माध्यम से चार अपॉर्चुनिटी लेते हैं डायरेक्ट एसएसबी की, जो दो आर्मी टीएस के माध्यम से और दो opportunity ten plus two navy BTech entry के माध्यम से। तो मुझे लगता है सिक्स एसएसबी की अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट करते हैं जब आप JEE जैसे एग्जाम में अपीयर होते हैं और बेहतर स्कोर करते हैं। और मुझे लगता है कि टेन प्लस टू पे आपको इस मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और पैरेलल इंग्लिश और जीएस पे तो काम करना ही चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा सेगमेंट है जो आपको इतना स्ट्रांग बनाता है कि आप टेन प्लस टू लेवल पे ही अपने करियर को वेल सेटल कर सकते हैं किसी भी क्षेत्र विशेष में। तो आज का ये वीडियो बहुत खास है उन सभी कैंडिडेट के लिए जो ये सोच रहे हैं कि सर दोनों की प्रिपरेशन हम कर सकते हैं, दोनों की कर सकते हैं, तो क्या मैच है, क्या चीज़ें हैं, बहुत ही शॉर्ट में आपको समझाऊंगा। तो चलिए तेजी से शुरू करते हैं। जैसे IT में बात करें जब मैथ, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की, तो 90 क्वेश्चंस आपके सामने होते हैं और 300 मार्क्स का ये पेपर आपके सामने होता है। एग्जैक्टली 90 क्वेश्चन मैटर करते हैं और specially math, physics and chemistry. और हमेशा आप सुनते हैं कि एनसीईआरटी ही आपका ग्राउंड होता है। तो आज इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ाई में या इलेवंथ के बाद ट्वेल्थ की पढ़ाई में या ट्वेल्थ के बाद भी जो पढ़ाई है उनमें कहीं ना कहीं इसको तो प्रायोरिटाइज करके हमें चलना होगा। अब बतला, अब बात आती है कि sir NCERT is okay, IT is okay, how you think about the NDA? NDA का भी एनालिसिस करते हैं। मैथ के 120 क्वेश्चन 300 मार्क्स, मतलब अकेले 300 नंबर आप देखें तो मैथमेटिक्स का रोल प्ले यहां पर हो रहा है। और एग्जैक्टली आप JEE मेन की बात करते हो, बोर्ड में अच्छे परसेंटेज की बात करते हो, तो आपको NDA की भी मैथ के विषय में इक्वली बात करना होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड वही है आपके 300 मार्क्स आते हैं। फिजिक्स के 25 क्वेश्चंस 100 मार्क्स, केमिस्ट्री के 15 क्वेश्चन 60 मार्क्स, टोटल 460 marks in math, physics, chemistry से आपके बनते हैं NDA जैसे एग्जाम में। और इन 460 में आप 300 तक स्कोर कर सकते हैं बिना किसी टेंशन के, अगर एग्जैक्टली आपका इन सब्जेक्ट पे कमांड अच्छा है, स्पेशली मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री पे। और बात करें जीएटी पार्ट की, तो आपका इंग्लिश और पूरा पूरा जनरल स्टडीज पार्ट जो है वो एक तरीके से बोनस की तरह आपके पास आता है कि अगर आपने डेली न्यूज़पेपर की भी आदत डाली और आपने एकेडमिक्स में अगर इलेवन ट्वेल्थ में भी अच्छी पढ़ाई की है इंग्लिश सब्जेक्ट की और जनरल अवेयरनेस में आपका इंटरेस्ट रहा है, तो कहीं ना कहीं वहाँ से जितने भी मार्क्स आएंगे वो बोनस मार्क्स होंगे। तो मैं आज यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपनी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री पे कमांड करते हैं तो आप बोर्ड में तो अच्छे परसेंटेज लाएंगे ही लाएंगे, आप JEE में भी अच्छा स्कोर करेंगे और NDA में भी अपनी श्योर शॉट सक्सेस को डिसाइड कर लेंगे। और बस पैरेलली हैबिट के हिसाब से कुछ आदत आपको डेवलप करनी होगी, जिनमें आपको न्यूज़ पढ़ने की आदत लानी होगी, आपको जो है थोड़ा सा इंग्लिश मैगजीन्स पढ़ने की आदत डालनी होगी। ये हैबिट भी अगर अपने अंदर लाते हैं तो आप जीएस और इंग्लिश जैसे सेक्शन में कमाल कर सकते हैं। और अगर प्रीवियस ईयर भी अप्रोच करके आप जाते हैं तो वहाँ पर भी आप उससे अच्छे खासे मार्क्स अर्न कर सकते हैं। तो मैं पर्सनली ये कहना चाहूँगा कि अगर आपके दिमाग में ये भ्रम है कि sir JEE is in a different tangent, NDA is in a different tangent and board, no, ये सब कुछ एक है। और ये हर गार्जियन को भी समझना होगा, बच्चे को भी समझना होगा। सर अगर आप टू ईयर फाउंडेशन प्रोग्राम का हमारे यहाँ हिस्सा बनते हो तो हमारा जो रणनीति है, जो उद्देश्य है, वो यही है कि आपकी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री को भी अच्छा करना है, पहले जीएस और इंग्लिश को भी अच्छा करना है, जिससे कि आप चाहे वो बोर्ड के परसेंटेज की बात आए, NDA exam में क्वालिफाई करने की बात आए, फिर JEE की बात आए, हर प्लेटफॉर्म पे आप अपनी शत प्रतिशत सफलता को सुनिश्चित कर सकें। तो this is all about the reality. और मुझे लगता है कि if you are preparing for JEE and you can easily score 300 to 400 marks in NDA examination, और ऐसा मैं मानता हूँ अगर आप उस लेवल की स्टडी और उस लेवल की पढ़ाई कर रहे हो। और एक बड़ी अच्छी बात कहता हूँ कि why you should choose the NDA, but ultimate कहते हैं ना कि दिल में तो NDA बसा। अगर हमने JEE में भी अप्रोच किया सर, अच्छे स्कोर किए, तो एक ही रास्ता था कि हमें फौज का हिस्सा बनना था, क्योंकि हम अपने चार SSB की बात कर रहे थे, आर्मी टीएस और Navy टीएस के माध्यम से। और बड़ी सिंपल सी लाइन है, एक बच्चा बड़ा ऑनेस्ट तरीके से अगर एक NDA कैंडिडेट एक JEE वाले बच्चे से बात करता था, how he define his life, कहते हैं कि we both left home at 18, that's very true. Being a JEE candidates आप हों या फिर NDA का, लाइफ जो शुरू होती है घर छोड़ने को 18 में हो जाती है। Clear JEE, I got recommended, आपने JEE क्लियर किया और मैं NDA में रिकमेंड हुआ। You got IITs, आप किसी IIT कॉलेज का हिस्सा बने, and I got National Defence Academy, मैं नेशनल Defence Academy का हिस्सा बना। You persuade your degree, आपने अपनी डिग्री परसुएट की। I had toughest training, मैं डिग्री के साथ साथ एक टफेस्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम से भी गुजरा। आपने केवल डिग्री पे काम किया, बट मैंने डिग्री के साथ साथ एक टफेस्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम को भी अटेंड किया। Your day started at 7 and ended at 5, but my day started at 4 early in the morning and till 10 o'clock in the night will continue, and that also include you had your convocation ceremony. आपकी अपनी कन्वोकेशन सेरेमनी होगी जब आप complete करेंगे अपनी जर्नी को, and I had my POP और मेरी पासिंग आउट परेड होगी। Best company to took you and the best package was offered, but I was ordered to join the Paltan with 2 star on my shoulder. You got a job, I got a way of life. तो exactly this is the journey of a candidate. मुझे लगता है कि दोनों ही रोल अहम है, JEE का भी अहम है इस देश में जो कैंडिडेट JEE ज्वाइन कर रहे हैं, बट एक NDA के बच्चे की जो भावना है वो मैं आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। Exactly this is all about the life. और जर्नी में चीज़ें आगे हैं, बट मुझे लगता है कि exactly once you choose defence forces, exactly that's not a job, it's a ये एक वे ऑफ लाइफ है जो आप अपनी ज़िंदगी के लिए चुनते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि this time is very much important. जैसे ही अपना टेंथ एग्जाम डन कर रहे हैं, फटाफट टू ईयर फाउंडेशन प्रोग्राम का हिस्सा बनना है। द फर्स्ट रीज़न, आपको बोर्ड में अच्छे स्कोर करने हैं। सेकंड, आपको JEE भी क्रैक करना है। थर्ड, आपको NDA भी क्रैक करना है। अगर टारगेट बड़ा है और इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो स्टार्ट भी आपको अर्ली करना होगा। इलेवंथ कर लिए हैं, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। This one year is enough because upcoming September के लिए आप एलिजिबल हैं NDA exam के लिए, और फिर JEE भी आपको जनवरी में अपीयर होना है, तो अभी भी लेट नहीं हुआ है। जितनी जल्दी आप इलेवंथ का एग्जाम डन कर लिए हैं, फटाफट आइए वन ईयर प्लान के लिए, हम बेहतर करेंगे। और ट्वेल्थ का डन होते ही आपको फटाफट बैक पैक करके आना है, MKC का हिस्सा बनना है टारगेट बैचेस के लिए। हमारा केवल एक ही लक्ष्य है कि अगर आप MKC का हिस्सा बनते हैं इन सारे प्लान के अंतर्गत, तो आपको करियर को हम वेल सेटल करेंगे किसी भी क्षेत्र विशेष में जो आप चुनना चाहते हैं। और मैं जानता हूँ वो क्षेत्र विशेष आपका है डिफेंस सर्विसेज। तो बिल्कुल स्वागत है सभी बच्चों का, स्पेशल हमारे NDA foundation and target courses के लिए। कॉल कर सकते हैं 9696330033 पर और सीट रिजर्व कर लें क्योंकि लिमिटेड सीट्स हैं, तो जितना जल्द शुरुआत होगी उतना जल्द आप अपने लक्ष्य के करीब होंगे। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि बोर्ड, JEE और NDA सर कुछ भी अलग नहीं है। अगर लक्ष्य NDA है तो अभी से ही शुरुआत होगी और उस लक्ष्य को पाएंगे। और Major Kalshi Classes से जुड़ने पे हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी हम देते हैं और प्रॉमिस करते हैं कि अगर ईमानदारी से आप मेहनत करते हैं तो उस लक्ष्य में हम आपको आपके साथ लेके चलेंगे। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।